आपके पास Samsung Galaxy A53 5G smart phone है और आपको करना है इस phone के अंदर फोटो और वीडियो को हाइड तो friends मैं आपको बता हूँगा कैसे फोटो और वीडियो को आप हाइड कर सकते हैं इस phone के अंदर इसके लिए friends आपको सबसे पहले जाना प्ले स्वेश्व में तो इस फोटो और वीडियो को हाइड कर पाएंगी तो डाउलोड करना है कुछ परमीसर रहेंगी जो कि यहाँ पर इसको इनेबल करनी है और जो भी मैं आपको बताता हूं उनको साइट कीजिए तो इस तरह से प्लस के आइकन पर जाना होगा यहां आपकी खुल जाएगी तो अब गैलरी में से कौन सा फोटो हाइड करना है उस फोल्डर पर क्लिक कीजिए जिसके बाद यहां से आपको फोटो सेलेक करने को इस तरह से जैसे के आपको मल्टिपल या सेलेक करने का भी ऑक्षिन देखने को मिलेगा इसको सेलेक करके इस आइकन पर आपको क्लिक कर देना है जैसे इस पर क video पर click करना है plus के icon पर जाना है आपको वह उस folder में जाना है जिसमें सब video आपको hide करनी है और इसके बाद आपको माल लीजी यह वाला video hide करना है तो इसपर select करना है और इसपर ही click करना होगा तो अब आपकी video भी hide हो जाएगे अब मैं आपको बताऊँगा इनको access कैसे करेंगे और unhide करना है तो unhide कैसे कर पाएंगे इसके साथ मैं आपको एक चीज और बता दू यहाँ पर आपको जो applog pro है इसकी notifications होती है इसकी notification हडाने के लिए इस पर tap and hold कीजिए तो यहाँ पर आपको देखने हो मिलेगा turn off notification इस पर आपको click कर देना तो आपकी notification यहाँ पर बंद हो जाएंगी तो इस तरह से notification को आप बंद करा सकते हैं अपने applog pro की इसको लिए access करना है तो आपको फिर से इस application को open करना है तो यहाँ पर आजाएंगे photo देखने लिए photo पर click करके photo देख सकते है video के लिए video पर click करके अब आपको photo भी अब video अनाइड करना है तो उसी auction पर जाना है मदब उस folder में जाना है और यहाँ इस तरह से select करके अब आपको यहाँ पर इस lock पर click कर दें तो यह आपका अनाइड हो जाता है इसी तरह किसा आपको वीडियो का अनाइड करने का auction देखने को मिल जाएगा तो अपने हिसाब से इसको hide और अनाइड आप कर पाएंगे आपको दोस्तों आपको वीडियो काफी जाता अच्छी लेगी वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे लाइकन को प्राइस करना ना भूले चलिए फेंड्स मिलते नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई एंड टेक कियर